Hello friends, welcome to my channel Xortica Gaming. आज का इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक SuperBasketballLeague का final match TAIWAN BEER VS YD के बारे, वाई डी के बीच जो होने वाला है उसके बारे में। तो इस वीडियो में मैं, अ, ये दोनों टीम का पूरा जो प्लेयर्स है उनका डिटेल्स एनालिसिस करूंगा। मैंने सोचा ये गेम थोड़ा सा ट्रिकी होगा for, uh, the final games and दोनों प्लेयर्स का जो स्टेमिनाज है उसके अकॉर्डिंग। तो गेम रीडिंग के बारे में छोटा सा बहुत शॉर्ट एक वीडियो है ताकि आपका बहुत आसान हो जाएगा, तो इस वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखिए। तो हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा, अ, regarding the playing 11 and what's the strategy of this match, दोनों टीम कैसे खेलने वाले हैं इस मैच पे। तो मैं प्लेयर वाइज बात करता हूँ, जो आपको कौन सा प्लेयर पे फोकस करना है एंड कौन सा प्लेयर पे नहीं फोकस करना है। तो यहाँ पे तीन आपका प्लेयर है, जो तीन प्लेयर है ये एक कीन है, वाई चैंग है, एच जेन है, ठीक है। इस पे आप एक चीज़ याद रखना, ये मार्कस कीन ये बहुत ही अच्छा प्लेयर है, ये इनको पिक करना चाहिए क्योंकि कल फाइनल गेम है एंड शायद the final match है। तो ये प्लेयर आपको ऑलराउंड एबिलिटी है, मतलब आपका point scoring plus assist, block and rebound, ये सब में आपको पॉइंट देता है। एंड कहीं ना कहीं से ये अगर आपको 3 से 4 स्टील दे दे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो इन, इनको आप मत छोड़िए अपना टीम से। उसके बाद तो बहुत ही important section Y Chang versus H Jen, किसको आप पिक करेंगे। एक चीज़ याद रखना, ये दोनों प्लेयर एक साथ नहीं खेलते, एक दूसरे का सब्सटीट्यूट है। यहाँ पे वाई चैंग जो प्लेयर है ये अपना स्टार्ट करेगा गेम एंड एच जेन कौन है, एच जेन सब्सटीट्यूट आता है, ठीक है। तो सब्सटीट्यूट आने के बाद एच जेन के बारे में एक खास चीज़ ये है, ये सबसे बेस्ट 3 पॉइंट शॉट करता है आपका, अ, स्कोरिंग लाइन से। 3 पॉइंट शॉट में एच जेन बेस्ट है। बट एक चीज़ एच जेन का आप याद रखना, इनका, अ, थोड़ा सा, अ, मतलब, अ, फास्ट, फास्ट हाफ का फास्ट क्वार्टर सेकंड क्वार्टर में एच जेन बहुत अच्छा खेलता है, बट जैसे ही गेम टाइम आगे जाता है इनका पॉइंट लेना थोड़ा सा कम हो जाता है। बट वाई चैंग आपका ओवरऑल एक गुड प्लेयर है, तो वाई चैंग को आप किसी भी टाइम ले सकते हो अपना टीम में। तो चल, चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन। नेक्स्ट सेक्शन में आपका बार्कले है। बार्कले तो बिल्कुल मत छोड़ना, ये प्लेयर अभी फॉर्म में आ चुके हैं, तो ये आपका एक ऑब्वियस सिलेक्शन हो गया। उसके बाद बात करेंगे के who and, a, Douglas Creighton, इनमें से किसको लेना चाहिए। डॉगलस क्रेटन और के हु दोनों सेम टाइप का प्लेयर है। स्किलफुली के हु थोड़ा सा बेटर प्लेयर है डॉगलस क्रेटन से, पर डॉगलस क्रेटन के पास एक अपना एक हाइट है, ठीक है। उन, इनका height, uh, if I am not wrong six, uh, feet eleven inches है, ठीक है, या फिर 6 फीट 9 इंचेस के आसपास इनका हाइट है। तो ये अपना हाइट का बहुत फ़ायदा उठाता है। बट इन, इन दोनों के अंदर जो भी, आ, गेम टाइम थोड़ा सा ज़्यादा खेलेगा, मतलब कोई 20 मिनट खेलेगा कोई 10 मिनट खेलेगा, दोनों एक साथ नहीं खेलते, तो जो ज़्यादा खेलेगा वो आपको ज़्यादा पॉइंट देगा। बट क्रेडिट दोनों का लगभग सेम है, तो आप किसी एक को पिक करना।
मतलब मेरे लिए तो K who is a better choice है, ठीक है। तो और बाकी यहाँ पे और भी किसी ऑप्शन को ट्राई मत की मतलब मत कीजिए, ये लोग नहीं खेलेंगे आपका। उसके बाद F S F option S F option पे भी आपके पास तीन प्लेयर हैं, वाइलिन, एच टशुंगहान एंड ट्रिपल एच। इनमें से वाइलिन आपका एवरेज परफॉर्मेंस रेगुलर अच्छा खेलता है, बेस्ट लोकल प्लेयर है, इन लोगों का ऑलराउंड एबिलिटी है। ये 2018 सीजन का एमवीपी था, ठीक है, एमवीपी मतलब मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर था वाइलिन। तो इनको आप छोड़ना मत, एवरेज परफॉर्मेंस ये हर गेम में देते रहते हैं, तो एसपी ऑप्शन तो नहीं है बट छोड़ना मत टीम से। उसके बाद एच टशुंग हान and H H triple H, ये दोनों एक दूसरे का सब्स्टिट्यूट प्लेयर है, दोनों एक साथ बहुत ही कम टाइम गेम गेम टाइम एक साथ खेलते हैं, दोनों एक दूसरे के बदले में कोर्ट में आता है। गेम टाइम डिसीजन होगा, जिनका गेम टाइम ज़्यादा होगा उनका पॉइंट ज़्यादा होगा। अभी as per the last two game आपका एच टशुंग हान ये जो प्लेयर है, ये प्लेयर बहुत ही अच्छा कर, कर रहा है in in comparison to H triple H. तो आप एक काम करना, आप काम कर सकते हो, आप जो आपका एस एल सेक्शन है, एस एल सेक्शन में आप सेफ जानने के लिए एच टशुंग हान को ले सकते हो एंड जी एल सेक्शन में आप ट्रिपल एच को ले सकते हो। ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन आप कर सकते हो और यहाँ पे किसी भी प्लेयर को आप ट्राई मत करना बाकी। उसके बाद पीएफ सेक्शन, पीएफ सेक्शन में एक बहुत ही अच्छा ऑब्जर्वेशन है, ये जो दो पीचो है, ये दोनों पीचो बहुत अच्छा खेल रहा है और इनका सिलेक्शन पर परसेंटेज इसका प्रूफ है इस बात का। तो इन दोनों को और इन, इन दोनों का क्रेडिट भी बहुत कम है, तो दोनों को ही आप टीम में ले लेना हो सके तो। बाकी एल चेंगजू, एल चेंगजू एक ऐसा प्लेयर है जिसका ऑलराउंड एबिलिटी है और इनका थ्री पॉइंट शॉट बहुत ही अच्छा है। जो पहला मैच गया था, पहला मैच में फर्स्ट क्वार्टर में ये प्लेयर तो बंदा फाड़ दिया था ओपोनेंट का, ठीक है। इधर से पॉइंट ले रहा है, उधर से पॉइंट ले रहा है, रिबाउंड कर रहा है, हर एक चीज़ में फास्ट मैच। बट उसके बाद से क्या हुआ, इनका थोड़ा सा गेम परफॉर्मेंस थोड़ा सा नीचे जा रहा है, ग्राफ बहुत नीचे चला गया। बट ये आपके लिए कल जीएल का पिक है, एल चेंगजू 15 क्रेडिट में प्लेयर है, 15 क्रेडिट मतलब क्रेडिट में आपके लिए क्रेडिट मैनेज करना बहुत ही टफ काम है, इसलिए बिल्कुल 19% का सिलेक्शन है, बट ये बंदा कल खेल सकता है, ठीक है। और ये अगर अपना फॉर्म में आ गया तो ये one of the best player of two both teams. और उसके बाद आपके लिए क्रेडिट सेव करने के लिए मैं एक ऑप में मैं दो ऑप्शन दे, देता हूँ, एच वांग एंड एल गुआगजन। ये दोनों प्लेयर आपका गेम टाइम सही है, ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, बट चार पाँच क्रेडिट का एक प्लेयर आपके लिए अगर छः से सात पॉइंट दे जाए तो आपके लिए बहुत आसान होता है। तो इन दोनों आपके लिए क्रेडिट सेविंग ऑप्शन है। उसके बाद एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन, वुल्लर या फिर ईगोर, ईगोर मतलब जोसेफ हो गया। भुल्लर का क्या है, भुल्लर का अब हम लोग का इंडियन प्लेयर है भुल्लर, पंजाबी मुंडा है, तो इनका एक अलग ही कहानी है और बहुत हाइट है इनका। जो हाइट है, इनका हाइट के वजह से इनका गेम टाइम बहुत अच्छा होता है और इनका हाइट की वजह से इनका रिबाउंड भी बहुत अच्छा होता है। भुल्लर एक रिबाउंड मशीन है, ठीक है। ये पॉइंट चाहे कम स्कोर करे बट ये आपको हर गेम में रिबाउंड देते ही जाएगा, offensive rebound and defensive rebound दोनों के दोनों। उसके बाद आपका जोसेफ, जोसेफ एक ऑलराउंड प्लेयर है। इनका क्या होता है, हर गेम में आपको कुछ पॉइंट्स, उसके बाद रिबाउंड, उसके बाद असिस्ट, स्टील, ब्लॉक, हर एक, हर चीज़ में थोड़ा थोड़ा पॉइंट देता है। जोसेफ का क्या हुआ, ये बंदा जो फाइनल में आया, पूरा टूर्नामेंट में उतना अच्छा नहीं खेला था, बट फाइनल में आके इसका कुछ सीरीज में कुछ अलग ही इसका रूप देख रहा है, तो ऑलराउंड खेल रहा है बंदा। और भुल्लर स्टार्ट नहीं कर रहा है गेम को, सब्सटीट्यूट आ रहा है, पर सब्सटीट्यूट आके भी आप देख सकते हो ये हर गेम में आपको 50 पॉइंट, 30 पॉइंट, 48 पॉइंट ऐसे करके दे रहा है। भुल्लर एक ऐसा प्लेयर है जिनको आप एसएल सेक्शन में बिल्कुल मत छोड़ना, ये आपके लिए कैप्टेंसी ऑप्शन है for the SL section. But GL में हो सके तो भुल्लर को छोड़ देना और जोसेफ को ले लेना, ताकि आप दूसरे जगह से आप बेस्ट प्लेयर्स को ले पाओ। तो चलिए मैं एक टीम क्रिएट करता हूँ जो कि आपका एसएल टीम टीम के लिए होगा, और बाकी फाइनल अपडेट और इंजरी अपडेट ये सब के लिए ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Xortica Gaming, यहाँ पे आप ज्वाइन कर ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप सिंपली मतलब टेलीग्राम में जाके सर्च कर सकते हो at the rate Xortica gaming, आपको ये चैनल पे आप आ जाओगे। यहाँ पे मैं रेगुलर का फुटबॉल, बास्केटबॉल, बेसबॉल सारे का टीम मैं प्रोवाइड करता रहता हूँ, तो ज्वाइन हो जाना, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक है। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक they देना। तो मैं अब करता हूँ टीम क्रिएट, देख मतलब मैं पहले से टीम क्रिएट करके नहीं रखा हूँ, तो मैं अपने हिसाब से एक एसएल के लिए टीम क्रिएट कर लूँ। तो एस मतलब एसएल के लिए सबसे पहले मैं पिक करूँगा भुल्लर को, और उसके साथ साथ मैं कीन को भी पिक करूँगा, साथ में वाई चैंग को भी पिक करूँगा। देखिए मेरा क्रेडिट कितना लो हो गया है इन तीनों प्लेयर का एक साथ पिक करने के लिए। उसके बाद सबसे पहले एसएफ पे मैं दोनों पीचों को ले लिया for that credit saving options. उसके बाद मेरे पास एच टशुंगहान, ये बहुत ही अच्छा खेल रहा है for the SL section. GL के लिए अगर होगा तो मैं ट्रिपल एच के साथ जाऊंगा, अभी के लिए मैं एच टशुंगहान के साथ जा रहा हूँ। साथ में यहाँ पे मैं बर्कले को ले नहीं पाऊंगा, बर्कले या फिर जोसेफ दोनों को ही मैं ले नहीं पाऊंगा just because of credit issue. तो इन लोगों को आप जीएल पे रोटेट करना। और साथ में यहाँ पे मैं आ, केहू को ले लेता हूँ, के, मतलब केहू मेरा फास्ट चॉइस है, केहू को लेना।
और यहाँ पे मेरे पास अभी 11 क्रेडिट है, 11 क्रेडिट में मेरे पास बेस्ट ऑप्शन है एच जेन। और यहाँ पे मैं डॉगलस क्रेटन को भी ले सकता था, बट एच जेन कहीं ना कहीं पे डॉगलस क्रेटन से ज़्यादा गेम टाइम देते हैं। तो ये हो गया मेरे एसएल का टीम, एकदम सिंपल। और इस पे मेरा सिंपल हिसाब से यहाँ पे भुल्लर होगा मेरा एसपी। देखिए 55% का एसपी, तो एसएल में यही आपका एसपी होगा, ठीक है। तो ये मेरा हो गया एसएल का टीम। और साथ में आप जीएल पे इस टीम का कैसे रोटेट कर सकते हो, जीएल पे आप क्या करना है, सेम टीम का ये एक फाइनल टीम है, तो ये आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस टीम का। मेरा फाइनल टीम एसएल के लिए ऑलमोस्ट यही रहेगा। जीएल के लिए आपको मैं कुछ ऑप्शंस, कुछ कॉम्बिनेशंस आपको मैं दिखाता हूँ, तो कैसे आप कॉम-, मतलब कॉम्बिनेशन कर पाओगे। मैं तो पहले ही सबसे ज़्यादा मतलब भुल्लर को मैं छोड़ रहा हूँ, भुल्लर छोड़ के मैं जो, मतलब जोसेफ के साथ जा रहा हूँ, या फिर जोसेफ छोड़ के भी यहाँ पे सी जोहाओ जो है वो भी एक ऑप्शन है आपके लिए, जीएल के लिए बहुत बड़ा जाएगा आप अगर क्रेडिट सेव कर सकते हो। तो मैं जोसेफ को, भुल्लर को दोनों को ही छोड़ रहा हूँ यहाँ पे, मैं सी जोहाओ के साथ जा रहा हूँ for the credit save. Who के बदले में मैं यहाँ पे बार्कले को ले लिया और साथ में मैं एल छेंग जू को ले लिया। मेरे पास अभी भी 14 क्रेडिट है, 14 क्रेडिट में मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, 12 क्रेडिट में वाई चैंग को ले लिया। तो ये एक बहुत अच्छा जीएल का कॉम्बिनेशन मेरा बन गया। यहाँ पे मैं एएसपी के लिए मैं अगर ऑप्शन की अगर बात करूँ तो बार्क, बार्कले हो गया, कीन हो गया, बहुत ही डिफरेंट जाना चाहते हो तो वाई चैंग एक कंसिस्टेंट प्लेयर है एंड एल चेंग जू आपके लिए और एक ऑप्शन हो सकता है एसपी का। और उसके बाद आप अगर ये कॉम्बिनेशन पे एल चेंग जू को नहीं लेना चाहते हो, वाई चैंग को नहीं लेना चाहते हो, तो आप जोसेफ के साथ जाओ। जोसेफ एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। जोसेफ के साथ जाना मतलब जाने में क्या होगा, आपके पास क्रेडिट का थोड़ा सा इशू आएगा। तो क्रेडिट का इशू सेव करने के लिए मैं यहाँ पे गुएक्संग को ले लिया हूँ, एक बहुत अच्छा क्रेडिट सेवर है, और यहाँ पे मैं वाई चैंग को आराम से ले रहा हूँ। यहाँ पे इस कॉम, मतलब कॉम्बिनेशन पे मेरा मेनली एसपी जाएगा या एस किंग। अब देखिए एसपी चॉइस का एक ऑप्शन क्या होता है, देखिए मेरे पास आ, जो टीबी का टीम है उस टीम, टीम से ऑलरेडी दो बहुत अच्छा स्कोरर है, बार्कले है, जोसेफ है, बट मेरे पास और वाई चैंग भी बहुत ज़्यादा स्कोरर है, तो तीनों का कॉम्बाइन पॉइंट मेरे पास आएगा। साथ में मैं एसपी कर रहा हूँ किंग को, तो इस पे क्या हो रहा है, इस टीम का ये जो वाई डी जो टीम है, इस टीम का जो पॉइंट है उसका मैक्सिमम पॉइंट मैं कीन से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इसलिए मैं कीन को बनाया है। ये कैलकुलेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है बास्केटबॉल का जीएल खेलने में, ठीक है, ताकि आपका जो टीम का सबसे ज़्यादा प्लेयर आपके पास है वो उस टीम छोड़ के आप ऑपोजिट टीम का जिसके पास आपका कम प्लेयर है, ठीक है, उस टीम का मेन प्लेयर को आप एसपी बनाओ। ये बहुत अच्छा एक ट्रिक है, तो मैं आज के लिए ये ट्रिक आपको शेयर कर रहा हूँ। एंड इस ट्रिक के साथ आप होपफुली कल जीएल भी ओन कर मतलब विन कर पाओ। एंड लास्ट मोमेंट का जो इंजरी अपडेट्स वगैरह होता है वो मैं अपना टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर मतलब कर देना। Thank you, all the best for tomorrow.